Acculturation को इस तरह define किया जाता है कि यह एक process of learning and changing है जिसमें हम किसी नए culture में जब move करते हैं किसी और मुल्क में तो उनके रहन-सहन के तरीके, उनके रस्मे, उनके mannerism, उनकी language उनकी even values और beliefs को जो है वो incorporate करते हैं अपने belief system में जैसे immigrants हैं उनकी families किसी और मुल्क में जाते हैं इसके वज़ा से जो behavior हम करते हैं उससे health such as dietary habits आप कुछ और खाते हैं वाँ जाके, activity level आप पैदल जादा चलते हैं, substance use तो यह चीजें मतलब कुछ लोग किसी vegetarian culture में जाते हैं, हम जापान गए तो हमें यह बहुत अच्छा लगा कहाँ चीज सबजी पे बेस थी, vegetarian थी, यह और बात है कि कुछ साथी कह रहे थे कि रोटी और कड़ाई कब आएगी लेकिन आप यह रही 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 लव द वेशिंपल पूड वस तरफ और और अर्गैन वेजिटेरियन इन जैपन यह जो डेफिनेशन हैं यह एक अर्टिकल है immigrant medicine 2007 का इसको देखिएगा, unculturation is the process जिसके जिरिया आप किसी culture के बारे में homework करते हैं वहाँ जाने से पहले, unculturation तो होती है ना जब आप अपने culture को तबदील करते हैं वहाँ जाके या कुछ और चीज़ें सीखते हैं, unculturation यह होती है कि आप उसके बारे में सोच रहे हैं और उसके होंबग कर रहे हैं उसके बारे में जान रहे हैं तो किसी second culture के बारे में, यह Alice Island है, 1905 की public domain में यह picture मुझे मिली है, Chris की है और यह immigrants जो हैं वह Alice Island पे आ रहे हैं, immigration और a culture relation की लंबी हिस्ट्री है, बहुत देर से इनसान यह कर रहे हैं, यह process है, social, psychological, and cultural change का, जब cultures आपस में मिलते हैं, immigrants, refugees, asylum seeker, पनागुजीन और सफर करने वाले लोग, वो सब इससे गुज़रते हैं, लेकिन उसके इलावा भी लोग इससे गुज़रते हैं, जो भी काम करने जाएं, दो मिसालें research की, एक तो dietary practice इन्होंने compare की हैं, Arab speaking immigrants की और refugees की in western societies, इसको उन्होंने एक review की है कि इनकी dietary habits क्या हैं, मसला हम हलाल खाना कहीं भी नहीं छोड़ते हैं, और अगर हलाल गोश्ट ना मिले तो हम गोश्ट नहीं खाते हैं, तो दूसरे culture में जाके मेरा ये तजर्प है, लेकिन मुझे ऐसे लोग मिले जिन्होंने का कि देखें, मुर की के ओपर पले वे जब आपकी जिन्दगी के इतने साल गुजरे हैं, तो कोई का mystery ना disturb हो जाए, there is a theory to that, there is a logic and wisdom, उसके बीचे कोई वज़ा होगी, ना, सिद्रा जवे एदेख पंजाब युनिवर्स्टी की student है, उनका M.Phil का thesis था, character strength को कैसे use करते हैं, जो पाकिस्तानी यहां हैं, और जो साओधी अरब में काम कर रहे हैं, तो एक ही culture के ना, लेकिन हमने यह देखा कि जो पाकिस्तानी यहां है, और जो साओधी अरब में हैं, उनमें एक फर्क करेक्टर का नाजर आया, बाकी तो खेर लंबी तफसील है, वो honesty को ज्यादा इस्तमाल कर रहे थे, यह था cross-cultural, culture relation का एक थोड़ा सा तफसरा, इसका फाइदा ही होता है कि लोग ज्यादा effective हो जाते हैं, efficient हो जाते हैं, अपनी नई environment में, जब वहां जाके culture क adopt करते हैं, किसी को greet कैसे करना है, सलाम अलैक, language सीखनी है, कौन से जुमले बोलने है, dress code क्या है, कोई चीजें बजार से कैसे खरीद दी है, services हैं, बस पे कैसे चर्णना, टिकट कैसे लेना है, तो cultural adaptation, international communication के लिए भी vital है, और professional interaction के लिए भी, और यह जो तस्वीर आपको आ रही है, अगेन, मेरी सब तस्वीर है, मेरे अपनी खेंट्री भी होती है, यह Vancouver Canada में एक conference ती, teaching of psychology की, जिसमें अगेन आपको मुक्तलिफ कल्चर के लोग नज़र आ रहे हैं, तो मैं बात कैसे करती, अगर मैं कुछ उनके culture में गुफ्तगू का तरीका ना सीखती, एक model है किया, आता कि हम अपने culture को preserve कर सकें, बचा सकें, उसको काइम रख सकें, यह England में मैंने बहुत families देखी हैं, जो अभी भी बरियानी ही खाएंगे, वोई कपड़े पहनेंगे, उसी दुकान पर जाएंगे, शादियां cousins के साथ करेंगे, तो उन्होंने का कि हम एक दिवार बन लेते हैं, इंटेग्रेट कर लेते हैं, और इसको by culturalism भी का जाता है, हम में से अक्सर लोग यहां रहते हुए भी और जब हम दूसरे मुलकों में जाते हैं, हम बाइक कल्चरल हैं, हमने दोनों cultures रखें, marginalization यह होता है, कि वो अपने culture को भी reject करते हैं, और उस मुलक के culture को भ बाते हैं, इसके उपर एक assignment है, compare these two opposite trends, the separation and the globalization of culture, which trend do you consider more powerful and compelling, आपको कौन सा अच्छा लग रहे हैं, eventually will cultures merge and become more separated from one another, यह एक दूसरे में घुल मिल जाएंगे या अलग रहेंगे, अपने इसके उपर आप जो भी तबस्रा लिखें, जो भी comment करें, इस course के खतम होने के बाद, जो भी आपके views होंगे, उसको fact से और किसी argument से, reasoning से आप पेश करें,